मैं बना रही हूं इस्तार में अभी मैंने सुचा यहां से शुरू किया जए आज एचली हम लोग सौपिंग के लिए दी जाएंगे और अभी इस्तार का वक्त हो रहा है तो यह मैं पकोड़े फ्राइ कर रही हूं ग्रियानी हमारी बन गई है और देखिए क्या-क्या मैंने ब यह नहीं छोड़ देता है नर थेजिव्यव स्मटर करने जिए पास्ता बनाएं बच्चों के लिए क्युक्ז 4 बच्चों को पास्ता पसंद है तो मैं टीकर के साथ बिदेखिए के साथ से माया ने सब्सक्राइडती मािटन बनाई है यह देखिए कितना अच्छी विर्या अभी इसको प्लेट करके आपको रिखाए ये देखी क्या जबरदरस थी बिर्याने तयार है अधिते बिर्यानी मिक्स कर ली है तो चलिए अब तरस पहले प्लेट करते हैं ये पकोड़े हो गए ही इनको पलट लेते हैं खुटेका लगारी पुट कॉडे के लिए ठोडे के लिए तोड़े हैं, ये कटोरी वाले शीप से बहुत अठें लगते हैं बच्चों को बहुत अपकन है, तो मैंगे प्राइब के रहे ही इसमें फ्रूट सेगर में मैंने थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ी से सुगर डाली और उपर से अनात आना सभी हमारी दो फ्रेंड देके गई हैं इफ्तार का यह पाख्टारी आई है मेरी दूसरी प्रेंड के घर से में तयार होना है यह मैंने बाजरे का हल्वा बनाया था गुड़ और बाजरे से तो थोड़ा हेल्दी हमने का कुछ बनाया जाए बहुत हैवी हो जाता है रमजान में तो यह मैंने बनाया है अंगा है यह आगा है है यह दो आगा है यह तो यह तैंग है यह रुबजा है और लग देखे सब का अलग अलग है जिसको जो पसंदे उसके लिए ये माशाआलला दस्तरकान हमारा लग गया है, हम लोग नीचे बैट के हिफ्तार करते हैं, अभी हिफ्तार के बाद नमाज पढ़ेंगे, और माशाआलला देखिए कितना अच्छा सा तैयार हो गया, आप सब को ये सब निमतों की तौफिक अता करें, आपके बच्चे नेक दि नमाज पढ़ेंगे, और मसाला चाय चाहिए, आप लोग भी चाय या काफी के शोपिन होगे, ये देखे हैं हमारी चाय रेदी है, फिर हम लोग वास्चित के तरावी के लिए, अब तरावी हो गई है, हम यहां से हम निकलेंगे शोपिन के लिए, ये हम मॉल में आ गए हैं यहां पर शोपिन के लिए, तो वही डेली रूटीन जो होता है, रमजान का वीकली शोपिन वो करनी थी, और फिर कुछ यहां पर हमने देखा, गार्मेंट्स के तरफ काफी अच्छा कलेक्शन था, इस्पेसली गल्स का, छोटी बच्चीयों का बहुत अच्छा कलेक्शन तो वह मैंने शूट किया है, और यह लेडीज के लिए ड्रेसेज हैं यहां पर आफर में था भी, और इस्टीज्ट हैं यह ड्रेसेज, तो यह चलिए, आप इंजॉय किजिए हमारा व्लोग, यह कुर्ते हैं, काफी अच्छा सॉफ्ट मिटेरियल है इनका, और दूसरा यह है कि जिसे कुछ तो इद का कलेक्शन है यहां पर, और बाकी समर का कलेक्शन बहुत हुज कलेक्शन आया हुआ है भी, बहुत अच्छा लगा मुझे, काफी अच्छे कुर्ते, टॉप्स, लांग ड्रेसेज वगरा थे, तो अच्छे थे वहां पर, और प्राइज भी सही है तो इसलिए अगर आप चाहते हैं तो आप वहां से ले सकते हैं और यह कोई प्रोमोशन नहीं है उसका, बट यह है कि वहां पर मैं गई थी तो मैंने सुचा आप लोगों के साथ शेर करूं ता, जो यहां पर सॉदी में रहते हैं या गल्फ में रहते हैं, जहां जहां पर लूलू हाइपर मार्केट है हुँ हुँ ही लिए के खो लूो आप खेनो आप हब कर तो में आप ए क्षेब तो, खो में तो negए हैं प्रोमोशन लेल मोहां मत श्युण रहते हैं, दुर्णलब्ि sticky उपी है हुँ हुँ ये ब्लेजर मुझे बहुत अच्छा रगा और रहा तो फ्ली टीटा है तो ये वाला यह मैं टोप्स देख रहें कि बहुत अच्छा लगा मुझे स्लीउस्डे बहुत अच्छे थे लाइं ओप नियुच्छे ते लाइ लैकिन लगा हुआ यह इन paling अच्छ एक भूआ है तो अच्छा काल्चन बहुत अच्छा जी यह उतला है यह लांग ड्रेस में बहुत अच्छी लगी इसका मेंटेरियल बहुत अच्छा था था वट बहुत बढ़ी धी और ऊच्छा रिफेगो है यह उभी बहुत अच्छा था और यह देखिए माया प्राइस ऐ्ल्या जलाया स्ली मैं अधाता अला हाभी बीक खाय इन्खाल्क कल मुहम्मध सेडुल क्यों इनी वा थाक अलें मुहम्मध सेडुल क्यों आई इनी वा सता गालें वा था क्यों मिन आजरें यह मैं बच्ची के सेक्षान में इत हुद रहा हुद हरो इत के लिए जो बहुत अच्छी लगी इत के लिए जो अभी न्यू कलेक्शन आया है बहुत अच्छा है वह अभी चलो मैं आपको वह भी दिखाती हूँ इत के लिए रेड़ वाली कितनी प्यारी लगए वाइड़ वाली है इत करा से शोटी बड़ी जो बच्चीया है ना सब के लिए बहुत अच्छा कलेक्शन आया है अबादन आला हाबी पीक्या ख़यरिल्खल्क कुली मुहम्मद सेदुल्कौन इनी वाथाक अलाई मुहम्मद सेदुल्कौन इनी वाथाक अलाई वाथाक अलाई वाथाक अलाई वाथाक अलाई यह प्रॉक्स मुझे बहुत लग रही थी चोटी चोटी सी तो मैंने सूचा इनी का व्लोग बनाया जाए वीडियो शूट किया जाए यह देखिए बहुत अच्छा लग रहा है तो जिनकी भी बच्चियां हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा है हमारे तो बेटे हैं तो मैं तो बस अर्मान है इस तरह की ड्रेसेज देख के ही खुछ हो जाती हूं बस तो बहुत खुछ नसीब हैं वो जिनके पास बेटियां हैं माशा आलला माशा आलला यह देखिए बहुत ही प्यारा कलेक्शन ही देखिए मुहम्द नसीद बहुत हैं तो चलिए अपनी ग्रोसरी शॉपिंग स्टार्ट करते ही और ये देखिए सारा बहु काफी कुछ अभी ओफर में चल रहा है चलिए रम्दान भी और इद आने वाली है क्योंकि अभी का नजदीक है तो इद के लिए भी काफी ओफर लगा हुआ है जाने देखिए मैंने का क्या करीज़ा है क्या खेरी ओ क्या खेरी जाले का दो ये तो आने है अगली मिटाक है ये अब हम घर पहुच गये हैं तो ये देखिए मैंने ये ये शॉपिंग की दानियान ने शूज भी लिए अपने और यह हमारा आज का था व्लोग सारा वहां पर मैं कुछ नहीं शूट कर पाई काफी सारा क्योंकि बहुत रश था टाइम मतलब इतने सारे लोग थे तो उसमें हो नहीं पा रहा था तो मैंने सोच अशे लोग घर पहुच के आपको दिखाते हैं यह इतनी सारी मैंने शौपिंग की है तो आप लोग जरूर बताएं कि आपको हमारा आज का रूटीन व्लोग कैसा लगा है और कमेंट करें लाइक करें हमारे वीडियो को शेयर भी किया करें अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकर प्रेस करना बिल्कुल ना भूले जिससे आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके थैंक्स पूर वाचिंग अपना ख्याल रखें अपनों का ख्याल रखें हमें दुआओं में जरूर याद रखिएगा हम सब हम भी आप सब के लिए दुआ करते हैं आप सब के रोजे और अबादत कुबूल करें आमीन सुमा आमीन